नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीश रकेश फरबरी के आपके राशी के महाराशी फल के बारे में शबसे पहले दोस्तों जिनका भी यश में बर्त दे हैं या फिर नोशरी है आप शबी को मेर तरब से रेश शारी शूप कमना हैं आप दिन दुगनी राद चौगनी तरीके करें तो आई दोस्तों सके शाथ बात करते हैं यश में गरहों के सिदिक एश होंगी क्या क्या दोस्तों ने दो दोनों में आपका पार्विर्ग जिवन के शरह एगा आरतिक जिति और धन को लेकर इस्तियां के सिवज़ते होंगे इन शबी के महत्ते पुंच जान करें तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और सुरू से लेकर अंतित तक जरूर देखें वीडियो के एंडर में बहुत यच्छे उपाई हैं जुने आपकरके इन दो दोनों को और भी ज्यादा लाबकारी बना पाएंगे उसे पहले दोस्तों इस दिया आप चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को पर सब्सक्राइब कर लें शाथे बेल आइकन को प्रेश करके और पर्षोड नेट कर दें तो दोस्तों बात करते हैं जान लेते हैं पहले गर्षों को स्तिति कि बारे में लुटा तूला राषि के अबात कि देगे और चित्रा लाख के जाएगे दोस्तों अगर आप यह राई निती में लाव मिलने की अफसर प्राप्त हो सकते हैं यदि आप पड़ाई लिखाई से सम्मदित कोई कारे करने की प्रयास कर रहे हैं तो दोस्तों यह राई आपकी आर्थिक दिरिष्टी से जो शमय होंगे उन्नति दायक शमय होगा वह दोस्तों इन दिनों में अगर आपकी शावधानी यानि नेगेटिव के लकर बात करें तो अपने खर्चों पर बड़त्रियों होने की अशार हैं लंबी यात्राओं के योग भी आपके लिए याशमय बन सकते हैं हलांके दोस्तों यात्रा की दोरान आपको कुछ परिशानियां भी हो सकती है इसलिए सावधानी परते हैं जो जातक नोकरी सुधा है उन्हें अपने लक्षियों को हासिल करने में थोड़ा शंकर्श करना पड़ सकता है वहीं दोस्तों इंदुनों में आपके लिए जो शमय होंगे वाईवशाई के जीवन में उन्नती का मर्ग खुलेगा प्रमोशन होने के योग है वाईपार में जिस टेंडर या फिर प्रोजेक्ट का आप कुछ समय से इंतजार कर रहे थे वह आपको इंदुनों में मिल सकता है किसी भी बात की जल्दबाजी ना करें पूजा पाठ करना आपके लिए यह समय अच्छा रहेगा नए लोगों से मेल जोल बढ़ेगा जिससे आपके जोन में एक नयापन और परगती के नए अउशर मिलेंगे अपने मन में स्थिर्था और सयम बनाई रखें परफिशनल वातारोन में उस इस्पेसल व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है वहें दोस्तों इन दोनों में आपकी करेर को लिकर बात करें तो दोस्तों कोई वयुशाय करना अगर चाहते हैं तो उसके लिए यह जो समय है मेहनत करने पड़ेगी लेकिन फल जो है आपको अच्छा मिलेगा और जल्दी ही मिलेगा वहें दोस्तों आपके लिए यह जो दिन होंगे समानी दिन होगा लेकिन कठिम परिश्टम करने से जो कारियों में शुफलता मिलेगी आनावश्यक खर्च की अधिक्ता रहेगी लेकिन आई में बिरदी होने किसे जो आर्थिक सिति आपकी मजबूत रहेगी वहें दोस्तों इंदों में अगर आपकी लव लाइप को लोकर बात करें तो दोस्तों यह जो आपके लिए श्मय होंगे जो अभिवाइत जातक हैं रिस्ते की बात आगे बढ़ाना चाहते हैं वह यह जो प्रयास कर सकते हैं सफलता मिलने के परबल आसार है हलांकि दोस्तों जिन विवाइत जातकों के रिष्तों में अनबंदच चल रही है वे शहयम से काम ले अनेथा मामला और अधिक गड़बला सकता है दोस्तों इंदोनों में आपके लिए जो समय होंगे प्रिजिनों के साथ आप समय बिता सकेंगे समय बिताने का जो है आपको इसमे मोका मिलेगा दोस्तों इंदोनों में किसी नए रिष्टे की शुरुआत हो सकती है इसलिए दोस्तों इसमी आप अपने आपको तयार रखें वहीं दोस्तों इंदों में अगर आपकी हेल्थ को लेकर बात करें तो थोड़े से प्रयास से किसी पुराने रोग से जल्दी ही निजात मिलेगा साथी दोस्तों इंदों में आपको खान पन पर ध्यान देने की आउश्चकता होगी दोस्तों इंदों में आपका भागिशाली रंग रहेगा सफेद और भागिशाली अंक रहेगा चार वहीं दोस्तों इंदों में गिनेज जी को इसा लगता है कि आपका निजी जीवन तनावपूर्ण बन रहा है इसलिए आपको अपने शमस्याओं पर पूरीत जो है तरह ध्यान रखने की आउश्चता होगी दोस्तों आपकी शमस्याओं का अंध होने का समय जो है नई दिक आ रहा है इसलिए खूब धहरीपूर्ण समागर परस्तिति शमालने का शलाह जो है अश्मे गिनेज जी आपको देते हैं ताकि उसके परिणाम आपके पक्ष में आ जाए वहें दोस्तों इन दोनों में अगर आपकी वित्तिति यानि धन को लगकर बात करें तो अफिस में ये जो समय आपके लिए खुद को आत्मिश्वासी आप महसूस कर सकते हैं और इसलिए आप श्वेंग को साबित करने के लिए उत्साहित होंगे जो आपके लिए शमय होंगे इन दोनों में सोद करताओं के लिए एक लगकी दिन होगा आप धिरज रखकर साब्धनी पुर्वक निरलाई ले सकते हैं आप जो है सुनक्चित करेंगे की चीज़ें प्रवावी ढंक से हो सके इन दोनों में आपकी पारिवलिक जीवन की बात करें तो आपके पारिवलिक जीवन के लिए जो समय होंगे इन दोनों में रिष्टे के मामले में संदार दिन नहीं का जा सकता है आपको अपनी भावनों को समालने में परिशानी आ सकती है इस तरह आपका भावना जो है भावना तक तनाव को आपको शमालना यह जो समय के लिए चुनोती होगी गिनेश जी का मनना है कि रोमेंटिक की मुजिक आपको तराव मुक्त रखकर आपकी जो पारिवरे जीवन है उसकी भावनों को बढ़ावा देगा वहीं दोस्तों इन दोनों में आपकी आर्थिक स्थितिकी बात करें तो गिनेश जी के अनुशार यह जो आपके लिए शमय होंगे अपने वर्क प्लेश पर बहुत ही अच्छा परदसन आप करेंगे जो सीधे आपकी वित्ति परगतिक से जुड़ा होगा और यह जो शमय है वहर्क प्लेश पर नहीं करेंगे दो सतु है तो इन दोनों में दैस आपको इन दिन दोनों में चीज़ों को असानी से आगे बढ़ने दे हैं यह आपके लिए एक अच्छा दिन नहीं कहाजने सकता है तो इन दोनों में आपको जो है अपनी भौनों का साथ जो डील करने से परिशानी होगी साथ ही दोस्तों ये जो आपके लिए शमय होगे इन दिनों में अगर आप पिछले कुछ वक्त से जो है जुन्जाहट महसुस कर रहे हैं तो दोस्तों आपको इस बात को याद रखना चाहिए इस सही कर्म और विचार आपके लिए जो है बहु परतिक्षित राहत ले आएंगे दोस्तों इन दिनों में संदिक्द आर्थिक लेंदेन में फसने से आप साधन रहें ये जो आपके लिए दिन होंगे खुसियों से भरा शमय होगा क्योंकि आपको जो इन साती जो है पूरा स्रियोग म रहते हैं तो कभी अकेले में हलांकि अकेले वक्त गुजारना इतना असान नहीं है फिर भी ये जो दिन है कुछ समय आप जो है अपले लिए जरूर निकाल पाएंगे दोस्तों इन दुनों में उनमात में घर जाने का है क्योंकि दोस्तों आप अपने जिवनसाती के साथ प साथे दोस्तों ये जो आपके लिए शमय होंगे इन दुनों में किसी भी विवाह या फिर मंगल काम में तन मन धन से जो मदद करना आपके लिए आपकी आर्थिक सिदी को मजबूत करेगा दोस्तों ये शमय आपको कौन से महत्पूर उपायों को करना चाहिए दोस्तों आपको बदा दे यदि घर में इस तरी प्रति दिन प्राता उड़ते ही शर्वपर्थर मुख्यद्वार पर अपने इश्टिदेव का नाम लेते हुए शुक और शुभागी की प्रातना करते हुए एक लोटा जल डाल दे तो दोस्तों उसका अपने पतिशे और उस घर के सबीस देश्यों का अपश में हमेशा प्रेम बना रहता है और उस घर का आर्तिक पक्ष भी हमेशा के लिए मजूद रहता है तो दोस्तों ये शमय आप इन उपायों को जरूर करें ये आपके ये भागेशाली रहने वाले हैं